बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बनाएंगे sarso ka saag। यहाँ पर मैंने सरसों ली है, दो पीस सरसों के लिए हैं, दो बड़े बंच और एक बड़ा बंच पालक का लिया है। sarso ka saag हमेशा पालक के साथ ही बनाया जाता है। इन सर्दियों में इस सरसों के साग को ज़रूर बनाएं, बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए बनाते हैं Dhaba style sarson ka saag। यहाँ पर मैंने सरसों को अच्छे से वॉश कर कर कट कर लिया है। हम सरसों के साग को प्रेशर कुकर में बनाएंगे। सरसों बहुत टाइम लेती है गलने के लिए, इसलिए सरसों के साग को हमेशा सरसों के ऑयल में बनाना चाहिए, जिससे sarso ka saag और भी ज़्यादा मज़ेदार बनता है। यहाँ पर मैंने 50 एम एल से 60 एम एल सरसों का ऑयल लिया है। सरसों के ऑयल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे, नहीं तो ये कड़वा होगा और साग भी अच्छे से नहीं बनेगा। ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है, हम साग को ऑयल में शामिल कर लेंगे। साग के साथ दो से तीन अदद हरी मिर्च शामिल करेंगे। यहाँ हरी मिर्च बहुत तीखी है तो मैंने दो पीस शामिल किए हैं। ऑयल में साग को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऑयल में साग को थोड़ा सा भूनकर प्रेशर दे देंगे तीन विजिल आने तक। तीन विज़ल में साग अच्छे से कुक हो जाएगी। थ्री विजिल्स हो चुके हैं। आप देख सकते हैं सरसों अच्छे से गल चुकी है। अगर हम सरसों को हांडी में कुक करेंगे तो तकरीबन एक घंटा तो लग ही जाएगा, इसलिए प्रेशर कुकर में जल्द बन जाती है। क्वार्टर टीस्पून हल्दी पाउडर शामिल किया है, क्वार्टर टीस्पून लाल मिर्च पाउडर शामिल किया है, one teaspoon full ginger garlic paste शामिल किया है, क्वार्टर टीस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा नमक शामिल किया है। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से ले लें। क्वार्टर टीस्पून धनिया पाउडर शामिल किया है। सिर्फ इन नॉर्मल से घर के मसालों के साथ सरसों को अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पर एक घोटना ले लेंगे और घोटने से सरसों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, घोटेंगे। इतना घोटना है कि सारे सरसों के रेशे रेशे हो जाएं इस तरह से। सरसों को चॉपर या ग्राइंडर में ग्राइंड करने से टेस्ट नहीं आएगा, इस तरह से वुडन मैशर से ही मैश करना है। घोटने के बाद आधा ग्लास वाटर शामिल कर लेंगे।
सरसों को वाटर में अच्छे से थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। ऑयल ऊपर आने तक लो फ्लेम पर कुक करेंगे। इंस्टेंट sarso ka saag recipe है, बहुत ही आसानी से जल्द बन जाती है। यहाँ पर सिर्फ मेहनत का काम, इसको घोटना है। आप देख सकते हैं ऑयल ऊपर आ रहा है माशाल्लाह से। अभी हम सरसों को सर्व करेंगे। ये बिल्कुल रेडी है, बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं होना चाहिए। आप इस स्टेज पर इसमें बटर भी शामिल कर लें अपने टेस्ट के हिसाब से। यहाँ पर मैंने तड़का भी नहीं लगाया है, लेकिन माशाल्लाह से ये फिर भी बहुत मज़ेदार है बिना तड़के के। तड़का लगाने से सरसों जल्द हज़म नहीं होती। इस तरह से बनाएं, तड़के की भी ज़रूरत नहीं है और स्टमक पर लाइट भी रहेगी। यहाँ पर मैंने एक क्यूब बटर का शामिल कर लिया है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से बटर शामिल कर लें। इंस्टेंट Dhaba style sarso ka saag की recipe पसंद आने पर वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching my video. जज़ाकल्लाहु खैर।